Welcome to Naaz Way.
Welcome to Naaz Way.
अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते everyone, welcome to my channel Naaz Way. आज की हमारी रेसिपी है fish curry. Fish curry के लिए हमें चाहिए Fish. यहाँ पे मैंने 6 to 7 pieces of fish लिए हैं और ऑयल चाहिए और मसाला 6 to 7 teaspoon मसाला। ये एक होममेड मसाला है जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको इंग्रेडिएंट्स बता दूँगी। हल्दी, इमली चाहिए, कड़ी पत्ता, हरी मिर्ची और मैगी क्यूब, गार्निशिंग के लिए कोरिएंडर और salt as per your taste, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। और आटा हम इसीलिए यूज़ करें क्योंकि इसमें हम Wheat flour, क्योंकि हम इसमें कांदा टमाटर कुछ भी नहीं यूज़ कर रहे, तो कंसिस्टेंसी मेंटेन करने के लिए ग्रेवी की हम लोग आटा यूज़ कर रहे हैं एंड वाटर एज रिक्वायर्ड। अभी हम गैस स्टार्ट करेंगे, थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और ऑयल डालेंगे उसमें 4 tablespoon, 3 tablespoon या 4 tablespoon of oil लीजिए। 4 tablespoon लेंगे तो अच्छा रहेगा। ऑयल डालने के बाद गैस को थोड़ा सा फ्लेम लो कर दीजिए। उसके बाद ये जो मसाला है जो मैंने आपको बताया था ये डालेंगे, सारा ही डाल दीजिए। मसाला डालने के बाद ½ टीस्पून हल्दी, ये जो आटा लिया ये डालेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स एक साथ ही डाल देंगे, इमली, कड़ी पत्ता और हरी मिर्ची। ये सारे इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद हम इसको अच्छे से थोड़ा सा मसाले को फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पर। मीडियम फ्लेम पे हम थोड़ा मसाला, मेक श्योर कि मसाला ये जले ना, इसको थोड़े से देर ही फ्राई करना है। अगर जल जाएगा तो सालन कैसे थोड़ा सा ब्लैक हो जाएगा। थोड़ी देर तक फ्राई करिए मीडियम फ्लेम पर, स्लो कर दीजिए फ्लेम। अभी आप देखेंगे थोड़ा सा बॉईल आ गया है मसाले में, तो आप इसमें 1 ग्लास पानी डाल दीजिए और उसको अच्छे से मिक्स कीजिए। गैस की फ्लेम को आप फास्ट कर दीजिए। इसको थोड़ी देर तक आप उसको ग्रेवी में अच्छा एक बॉईल आने दीजिए, तब तक कि आप इसको पकाइए। 2 मिनट बाद आप देख सकते हैं हल्का सा बॉईल आ गया है ग्रेवी में। तो इसमें ये पैकेट है मैगी क्यूब का, आपको हाफ यूज़ करना है। ये फुल पैकेट है, मैं हाफ ही डालूंगी। हाफ पैकेट मैगी क्यूब का मैंने डाल दिया। क्योंकि स्पेशल एक कोंकणी डिश है ये fish curry. इसमें एक अच्छा बॉईल आने के बाद मैं Fish डाल रही हूँ। मैंने यहाँ पर रावस Fish ली है, आप अपने हिसाब से जो Fish खाते हैं आप वो भी Fish यूज़ कर सकते हैं। इसमें भी Fish डाल दीजिए।
Fish डाल के एक अच्छा, हाँ, इसको एक अच्छा ये दीजिए, मिक्स दीजिए। Fish डालने के बाद ये जो कोरिएंडर यहाँ पर मैंने रखा है इससे आप गार्निश कर दीजिए। कोरिएंडर को थोड़ा सा कट करके डालिए, एक अच्छा सा मिक्स दीजिए। अगेन ये देखिए, ये यूजुअली एक पतली ग्रेवी ही होती है, इसको राइस के साथ खाया जाता है। अगर आपको लगा कि ये ग्रेवी बहुत ज़्यादा पतली है तो आप अगेन व्हीट फ्लावर को ज़रा सा पानी में मिक्स कर दीजिए और इसमें डाल दीजिए। ये fish curry को अभी आप पकने दीजिए, इसको कवर करके पकने दीजिए। 10 मिनट्स हो चुके हैं और ये देखिए Fish हमारी अच्छी तरह से पक गई है। वैसे भी यूजुअली Fish को तो इतना टाइम नहीं लगता है पकने के लिए। Fish is completely ready. Flame gas आप ऑफ कर दीजिए। हमारी fish curry रेडी है। ये इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होती है, राइस के साथ खाया जाता है, जैसे मैंने आपको पहले बताया। Now it's the time कि आप fish curry को निकाल लीजिए एक बाउल में सर्व करने के लिए। ये देखिए Fish अच्छे से पक गई है और ये ग्रेवी की कंसिस्टेंसी भी परफेक्ट है। डिलीशियस एंड यम्मी रेसिपी। थोड़ा सा गार्निश कर दीजिए कोरिएंडर से। ज़रूर ट्राई करिएगा ये रेसिपी और अगर कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ मेरे चैनल रेसिपी को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। I need your support everyone. Thank you.